Hello everyone, welcome to Chahal Academy. In this video we are going to study about Prime Minister of India. आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि Prime Minister का मतलब क्या होता है और Prime Minister असल में होते कौन हैं, साथ ही साथ नॉमिनल हेड और रियल हेड में क्या फर्क होता है और प्रेसिडेंट को क्यों हम लोग नॉमिनल हेड कहते हैं और Prime Minister को क्यों गवर्नमेंट का रियल हेड कहा जाता है। इसके साथ साथ Prime Minister बनने की क्वालिफिकेशन क्या क्या है, Prime Minister का रोल क्या होता है, पावर क्या होती है और क्या ये पॉसिबल है कि अगर आप किसी Prime Minister को हटाना चाहें और अगर आप हटा सकते हैं तो Prime Minister को उसकी पोस्ट से किस तरह से हटाया जा सकता है। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि Prime Minister का मतलब क्या होता है। देखिए, Prime Minister सेंट्रल गवर्नमेंट के हेड होते हैं या फिर आपकी जो केंद्रीय सरकार होते हैं उसके अध्यक्ष कहलाते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 75 में भी ये बात क्लियरली लिखी गई है कि इंडिया के प्रेसिडेंट Prime Minister को अपॉइंट करते हैं और आपके जो Prime Minister होते हैं वो लोकसभा से भी हो सकते हैं और राज्यसभा से भी हो सकते हैं, यानी कि उनका सिर्फ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होना जरूरी होता है। और अगर आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं या फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने के लिए क्वालिफाइड हैं तब भी आप प्रधानमंत्री या Prime Minister बन सकते हैं। नॉमिनल हेड और रियल हेड में डिफरेंस को समझने के लिए सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि गवर्नमेंट के दो तरह के सिस्टम होते हैं, एक होता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम और एक होता है पार्लियामेंट्री सिस्टम। इंडिया में हम अपनी गवर्नमेंट को चलाने के लिए पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो करते हैं और पार्लियामेंट्री सिस्टम का ये बेसिक रूल होता है कि जो प्रेसिडेंट होता है वो नॉमिनल हेड होता है और Prime Minister एक रियल हेड होता है। लेकिन फिर भी नॉमिनल और रियल हेड में कुछ फर्क तो होता ही है। अगर हम नॉमिनल हेड को समझने की कोशिश करें तो इंडिया में जो नॉमिनल हेड होते हैं वो होते हैं इंडिया के प्रेसिडेंट, यानी कि इंडिया की जो यूनियन पावर है फॉर्मली यानी औपचारिक तौर पर प्रेसिडेंट के साथ ही इंक्लूड होती है। जितने भी काम सेंट्रल गवर्नमेंट करती है वो प्रेसिडेंट के नाम पर ही करती है, लेकिन प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से या फिर अपने हिसाब से किसी भी तरीके के डिसीजन नहीं ले सकता। इसका मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिस चीज के लिए प्रेसिडेंट को एडवाइस करते हैं, प्रेसिडेंट को उस डिसीजन पर वहीं पर अग्री करना होता है। लेकिन वहीं अगर हम लोग Prime Minister के रियल हेड होने की बात करते हैं तो इंडिया के जो Prime Minister होते हैं वो उसी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड होते हैं जो प्रेसिडेंट को एडवाइस देता है। इसीलिए Prime Minister को हम लोग इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम में रियल हेड के नाम से जानते हैं। यहां तक कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड होने के नाते Prime Minister सारे के सारे मिनिस्टर्स में सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर कहलाते हैं और उस गवर्नमेंट का जो इस पूरे के पूरे देश को चलाती है उसके सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कहलाते हैं और सबसे बड़े फंक्शंस और रोल को भी प्ले करते हैं। अब अगर हम लोग ये देखें कि कौन सा ऐसा इंडियन सिटीजन या कोई पर्सन जो Prime Minister बनना चाहता है तो उसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए।
Prime minister बनने के लिए या तो आपको लोकसभा का मेंबर होना चाहिए, या तो आपको राज्यसभा का मेंबर होना चाहिए, या तो कम से कम आप इस चीज के लिए क्वालिफाइड होने चाहिए कि आप लोकसभा के मेंबर बन सकें। इसका मतलब आपको इंडियन सिटीजन तो होना ही पड़ेगा, साथ ही साथ आपकी मिनिमम एज 25 होनी चाहिए, आपका वोटर लिस्ट में नाम होना चाहिए, आपको किसी भी क्रिमिनल केस में दो साल से ज्यादा की पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए, आप बैंकरप्ट नहीं होने चाहिए और मेंटली साउंड और स्टेबल होने चाहिए। और इसके बाद अगर लोकसभा में जिस पॉलिटिकल पार्टी को फुल मेजॉरिटी मिलती है, वो पॉलिटिकल पार्टी अगर आपको या फिर उस कैंडिडेट को अपना लीडर इलेक्ट कर लेती है या लीडर चुन लेती है, तो वो पर्सन Prime Minister बन सकता है। अब हम लोग यहाँ पर यह समझने की कोशिश करते हैं कि जब Prime Minister एक इतनी इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है तो Prime Minister का असल में रोल क्या होता है। Prime Minister का सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के बीच में एक तरीके से लिंक क्रिएट करना। इसका मतलब यह हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट जितने भी सबसे बड़े इंपॉर्टेंट डिसीजन लेती है, जितनी भी स्कीम्स इंप्लीमेंट करती है या जितनी भी पॉलिसीज का फॉर्मेशन करती है, उन सभी के सभी डिसीजंस में Prime Minister का रोल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा क्रूशियल माना जाता है। इसके अलावा कुछ पावर्स और भी हैं Prime Minister की, जैसे कि Prime Minister ही वो पर्सन होते हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि कौन से member of parliament council of minister बनेंगे और कौन से नहीं, क्योंकि जिस तरह से Prime Minister का अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, उसी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं उन सभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का अपॉइंटमेंट भी प्रेसिडेंट करते हैं। लेकिन इन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का अपॉइंटमेंट जो प्रेसिडेंट करते हैं वो Prime Minister के सजेशन पर ही करते हैं, यानी Prime Minister खुद ये डिसाइड करते हैं कि उनका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कितना बड़ा और किस तरह का होगा। इसके अलावा जब किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बना दिया जाता है तो पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूट करने का काम भी Prime Minister करते हैं। इसका मतलब किस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को कौन सी मिनिस्ट्री प्रोवाइड की जाएगी, चाहे वो कैबिनेट मिनिस्ट्री हो, डेप्यूटी मिनिस्ट्री हो या मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो, इसका डिसीजन भी सिर्फ और सिर्फ Prime Minister ही लेते हैं। और प्रेसिडेंट जब चाहें किसी भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को उसकी पोस्ट से हटा सकते हैं अगर Prime Minister ने किसी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को पोस्ट से हटाने के लिए प्रेसिडेंट को एडवाइस किया है। कई बार हमें ऐसा देखने को मिलता है कि कभी-कभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और Prime Minister के जो ओपिनियन है उसमें डिफरेंस आ जाता है और इसी वजह से प्रेसिडेंट Prime Minister के सजेशन पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को रिमूव भी कर सकते हैं। अब बात यहाँ पर आती है कि क्या किसी भी Prime Minister को उनकी पोस्ट से हटाना पॉसिबल होता है, और अगर हाँ तो उन्हें पोस्ट से हटाया किस तरीके से जाता है। देखिए, अगर किसी भी Prime Minister की डेथ हो जाती है या फिर कोई भी Prime Minister अपनी पोस्ट से रिजाइन कर देते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि ऑटोमेटिकली वो Prime Minister तो अपनी पोस्ट से हट ही जाएँगे।
और जब कोई भी Prime Minister अपनी पोस्ट से हटते हैं तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी डिसॉल्व हो जाती है। इसका मतलब जो एक नया पर्सन आकर Prime Minister बनेगा वो अपनी एक नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाता है। इसके अलावा जो Prime Minister होते हैं, अगर उनके पावर्स हम लोग लोकसभा से रिलेटेड देखने की कोशिश करें तो Prime Minister लोकसभा के भी लीडर होते हैं। साथ ही साथ आपके देश की क्या फॉरेन पॉलिसी होने वाली है उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपका Prime Minister का भी होता है। साथ ही साथ पार्लियामेंट तीन अलग-अलग सेशंस में काम करती है, जिसे हम बजट सेशन या मानसून सेशन या विंटर सेशन के नाम से जानते हैं। तो पार्लियामेंट का कौन सा सेशन कब लगना चाहिए, इसके लिए जो प्रेसिडेंट हैं वो समन नोटिस भिजवाते हैं, जिसे एक तरीके का फॉर्मल इनविटेशन कहा जाता है। और प्रेसिडेंट ये जो समन नोटिस भिजवाते हैं वो भी Prime Minister के सजेशन पर ही भिजवाते हैं। अब अगर आप चाहें कि प्रेसिडेंट को अगर आप रिमूव करना चाहते हैं तो उनके रेजिग्नेशन या डेथ से तो सीधी सी बात है कि Prime Minister रिमूव हो ही जाएँगे, लेकिन अगर लोकसभा में Prime Minister की पॉलिटिकल पार्टी की जो मेजॉरिटी है वो खत्म हो जाती है, तो मेजॉरिटी खत्म होने के कारण वो पॉलिटिकल पार्टी सेंट्रल गवर्नमेंट भी नहीं रह जाती, और जब वो पॉलिटिकल पार्टी सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं रह जाती है तो जो पर्सन Prime Minister बनकर उस सेंट्रल गवर्नमेंट या लोकसभा या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के लीडर या हेड बने बैठे थे, उन्हें भी अपनी पोस्ट को छोड़ना ही पड़ता है। इसी तरह के पॉलिटी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को अगर आप डिटेल में और आसान भाषा में समझना चाहते हैं, जो आपकी UPSC Civil Services Examination की प्रिपरेशन को और इजी बना सकता है, so for that please keep following Chahal Academy. I will see you in the next video. Thank you very much.